हलो प्रेंट्स रत्लामी चाहिके मैं आपका वेलकम है तो प्रेंट्स दीवाली आने वाली है तो आज मैं आपके लिए डीवाली स्पेशल जटपट बनने वाला पोहे का च्यूडा की रेसिपी लेकर आई हूँ और पहरे भी मैंने जटपट बनने वाली नाश्टे की अगर आपको यह रहसेपी अच्छी लगे तो प्लीज शेयर करना ना भूले और सब्सक्राइब करना ना भूले अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक करें तो फ्रेंट्स यह मैंने आदा किलो पोहे लिए हैं यह इस्पेशल च्यूडा के लिए आते हैं यह पेपर पोहे से थोड़े से मोटे वाले पोहे हैं अगर आपको यह मार्केट में नहीं मिले तो आप इसकी जगे पेपर पोहा भी यूज कर सकते हैं मैंने पोहे को पहले चाल लिया था और अब हम इसमें थोड़े से पोहे लेंगे तेल को मैंने पहले से गरम होने के लिए रख दिया था और पोहे को इस तरीके से प्राइ करेंगे अगर आप इस तरीके से पोहे प्राइ करेंगे तो ये बिल्कुल भी जलेंगे नहीं क्योंकि पोहे बहुत ही पतले होते हैं तो ये बहुत जल्दी प्राइ हो जाते हैं और पोहे का कलर भी भाईटी रहने देना है आपको इसे गुलाबी नहीं करना है बस जैसे ये उपर आ जाए फूल जाए वैसे ही आप इसे निकाल ले इसका अच्छी तरह से तेल निकाल देंगे और इसे एक बड़ी थाली में डाल देंगे तो देखिए आप इस तरीके से पोहे फ्राय करेंगे तो आपके पोहे बहुत जल्दी फ्राय हो जाएंगे आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी और ये जो दूसरी जम अचे उससे आप इस तरीके से बाकी जो बचे हुए पोहे निकाल ले तो ये देखिए मैंने सभी पोहे फ्राय कर लिए हैं पोहे में डालने के लिए ये मैंने कुछ चीजे लिए जिसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है तो ये मैंने सुखा नारियल लिया है जिसके पतले और थोड़े बड़े पीस कर लिये हैं मुमफली के दाने और कडी प्ता जिस तेल में हमने पोहे फ्राइ करें थे उसी में हम ये सभी चीज़े फ्राइ कर लेंगे तो ये मैंने नारियल के टुकड़े डाले हैं तेल मीडियम गरम होना चाहिए और इसे हम लाइट ब्राउन होने तक फ्राइ कर लेंगे तो ये देखिए हलके से लाइट ब्राउन हो गए है तो अब हम इसे निकाल लेते हैं इसी तेल में मुफली के दाने भी डाल देंगे और इसे भी हलका सा प्राय कर देंगे गेस की फ्रैम मेडियम रखेंगे इस तरह से आप इसे पीच वीच में हिलाते रहें ताकि इसकी सिकाई एक जैसी हो और ये जले नहीं तो देखिए ये फ्राय हो गए है इसे भी हम निकाल लेते हैं अब इसमें हम करी पत्ते भी फ्राय कर लेंगे तो इस तरीके से आप करी पत्ते ले ले और इसे गरम तेल में इस तरह से ढाल दें तो ये अच्छी तरह से ट्राय हो जाएंगे तो ये देखिए करी पत्ते भी अच्छी तरह से कुर्कुरे हो गए हैं तो इसे भी हम निकाल लेते हैं इसे डारेक्ट पोहे में डाल देंगे और जो हमने मुमफली के दाने फ्राइ करे थी वो भी इसमें डाल देंगे और साथ में जो हमने सुखा नारील फ्राइ किया था वो भी डाल देंगे अब हम इसमें सभी मसाले डालेंगे तो ये मैंने बन पोर्टी कप शक्कर लिए देड़ चम्मच काला नमक एक चम्मच साधा नमक तीन बड़ी चम्मच सोव दो बड़ी चम्मच लाल मिच पाउडर आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच टाटरी और ये मैंने कुछ 6-7 लोंग ली है और 15-20 काली मिर्च इनसा भी सामगरी को जार में डाल देंगे और इसका बारिक पाउडर बना लेंगे मैं इसमें हींग नहीं डाल रही हूं अगर आप हींग डालना चाहते तो इसमें एक चोधाई जम्मच हींग डाल दें तो ये देखिए मैंने इसका फाइन पाउडर कर लिया है अगर ये थोड़ा सा मोटा भी रह जाता है तो कोई बात नहीं और देखिए मैं हाथ से भी दिखा दी और ये देखिए मैंने एक दब बारिक पाउडर किया इसका पोहे में जो अपने मसाला बनाया है वो डाल देंगे अभी इसमें में आधा मसाला ही डाल रही है इसे पहले मिक्स कर लेंगे और फिर वापस जो बचा हुआ है वो डालेंगे ताकि पोहे में अच्छी तरह से मसाला छिपक जाए अब इसे हम दो चम्मत से इस तरह से मेक्स कर लेंगे तो यह बहुत जल्दी अच्छी तरह से मेक्स हो जाएगा आप इसमें बादाम, काजू, मखाने अपनी पसंद के ड्राइप रूट से भी प्राय करके डाल सकते हैं मैंने आपको सिम्पल तरीका बताया है लेकिन इसमें करी पता और सोफ आप जरूर डाले इससे पोहे का टेस्ट बहुत अच्छा आता है जो मसाला बच्चा हुआ है, वो सारा इसमें डाल देंगे अगर आप इसमें नारियल और मुफली के दाने नहीं डालना चाहते हैं तो आप इसे इसकिप कर सकते हैं सिम्पल पोहे का टेस्ट भी बहुत अच्छा लगता है यह बहुत ही हल्दी नाश्टा है, आप इसे breakfast में डेली भी खा सकते हैं और अगर नहीं बाहर जा रहे हैं तो आप इसे साथ में ले जा भी सकते हैं, यह long time तक खराब नहीं होता है और छोटे हो या बड़े यह नाश्टा सबको बहुत पसंद आता है और आप इसे बच्चों के टिपिन में भी रख सकते हैं बड़े जा रहे हैं